आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों Lieutenant general Hanut Singh की। शायद आपने इनका नाम नहीं सुना हो, लेकिन भारत के महावीर हैं। 1971 में बैटल ऑफ बसंतर, जिसको मैंने कवर किया है, परमवीर चक्र अवार्डीज को मैंने कवर किया है, हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड होता है, 21 परमवीर चक्र अवार्डी है, सबकी बायोग्राफी मैंने कवर की है। तो उनमें arun khetarpal की बायोग्राफी मैंने कवर की थी, बैटल ऑफ बसंतर के हीरो। लेकिन उस हीरो के पीछे चाणक्य कौन है? Lieutenant general Hanut Singh. इनको गुरुदेव की उपाधि दी गई थी, इनको इनके प्रोफेशनलिज्म के लिए जाना जाता है, इनकी लीडरशिप के लिए जाना जाता है और स्पिरिचुअलिटी के लिए जाना जाता है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों के आंख के नासूर भी थे। ये भाई लेफ्टिनेंट जनरल थे, भारत के जनरल हो सकते थे, लेकिन पॉलिटिक्स ऐसे इन्वॉल्व थी कि इनको जनरल बनने ही नहीं दिया गया, इनके जूनियर को जनरल बना दिया था। तो Lieutenant general Hanut Singh की आज हम बायोग्राफी को देखेंगे। Maha Vir Chakra मिला था इनको, पाकिस्तान ने इनको फकरे हिंद से नवाजा है, पाकिस्तान तक ने इनको ऑनर किया है। इनके रहते हुए, ऐसे वीरों के रहते हुए हमारे देश को कुछ भी नहीं हो सकता और ना हुआ। तो आज हम इनकी बायोग्राफी को देखेंगे और इंपॉर्टेंट बैटल्स कवर करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिड अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह पर चल के पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने कमाल की किताब लिखी है फेलियर टू ट्रायम्फ, आप उसको StudyIQ की वेबसाइट से प्री बुक कर सकते हैं। साथ ही साथ StudyIQ का ऐप आ गया है दोस्तों, आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं ट्विटर पे आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। अब इनकी बात करें तो इनका जन्म हुआ है जासौल में। देखिए जसवंत सिंह की बायोग्राफी मैंने कवर की थी, कैबिनेट कैबिनेट मिनिस्टर थे, ठीक है। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में जसवंत सिंह कैबिनेट मिनिस्टर थे, अभी मैंने उनकी बायोग्राफी कवर की थी। hanut singh उनके डिस्टेंट रिलेटिव है, ठीक है। उनका भी, जसवंत सिंह का भी जासौल में जन्म हुआ, इनका भी राजस्थान के जासौल में जन्म हुआ। अब राजस्थान की मिट्टी जो है वो वीरों को जन्म देती है, और ये तो राजपूत, राजपूत तो अपनी वीरता के लिए जाने ही जाते हैं, है ना। तो lieutenant colonel lieutenant general Hanut Singh का जन्म जासौल जासौल में हुआ। अब इनके जो पिताजी थे अर्जुन सिंह, वो भी आर्मी में थे, वो भी लेफ्टिनेंट कर्नल थे। तो जाहिर सी बात है परिवार में ऐसा माहौल, डिसिप्लिन बचपन से ही था इनमें, और लीडरशिप क्वालिटीज बचपन में ही इन्होंने इंबाइब कर ली थी। समझ रहे हैं, दूर से देख के ही लगता था कि यार ये इंसान बहुत अलग है, हाइट बहुत बढ़िया थी, ठीक है, और एकदम तेज था इनकी पर्सनैलिटी में, गजब की पर्सनैलिटी थी, गजब का ऑरा था। पढ़ने में एक्स्ट्राऑर्डिनरी थे। दो बार इनको इनको ट्विन प्रमोशन मिला है। इन, इन्होंने सातवीं क्लास की ही नहीं, सीधा आठवीं में, छठी से सीधा आठवीं में, इतने ज्यादा अच्छे थे पढ़ने में। क्लासेस इन्होंने दो बार स्किप की हैं।
और वो भी ब्राउन कैम्ब्रिज स्कूल, जो कि आर्मी स्कूल है एक तरीके से, dehradun में। तो dehradun में आर्मी स्कूल नहीं है, सॉरी, ठीक है, ब्राउन कैम्ब्रिज स्कूल में इन्होंने शिक्षा ली और उसके बाद इन्होंने आर्मी ज्वाइन की। उस समय इन्होंने ज्वाइंट सर्विसेज विंग का कोर्स किया और उसके बाद उन्नीस सौ बावन में इंडियन military एकेडमी से ये ग्रेजुएट हुए और फिर इन्होंने आर्मी को ज्वाइन किया। अब एक यहां पे देखने वाली बात है, इनको पूना हॉर्स रेजिमेंट में रखा गया जो अपने टैंक्स के लिए मानी जाती है, ठीक है, जो टैंक बैटल होती है पूना हॉर्स रेजिमेंट ही जो है वो मैनेज करती है। hanut singh जो थे वो टीचर रहे, इन्होंने बाकायदा मैनुअल्स लिखे, ठीक है, और लीडर तो बहुत बेहतरीन थे ही, प्रोफेशनलिज्म की तो मिसाल दी जाती है लेफ्टिनेंट general hanut singh की, इनको गुरुदेव का भी टाइटल मिला है, ठीक है। हाईली कंपैशनेट, बट इनको पता था कि देखो जहां कंपैशन है, जहां दया दिखानी वहीं दिखाओ, लेकिन जहां पे हथियार उठाना है हम पीछे नहीं हटेंगे। अब अगर हम इनकी बात करते हैं दोस्तों, इनके पिताजी, ये शायद संयोगी है, किस्मत कह लीजिए इनको या बदकिस्मती कह लीजिए, कि इनके पिताजी जो थे वो लैंसर्स में थे, जोधपुर लैंसर्स में थे। अब लैंसर्स की बात करें तो 1971 बैटल ऑफ बसंतर के लिए hanut singh जाने जाते हैं, ठीक है। तो जो बैटल ऑफ बसंतर लड़ी गई तो पाकिस्तान की जो रेजिमेंट थी उसका नाम था लैंसर्स। क्या विश्वास करेंगे, पिताजी जिस डिवीजन में सर्व करते थे उसी डिवीजन के साथ, उसी रेजिमेंट के साथ इनको लड़ना पड़ा, क्योंकि 1947 में बंटवारा हो गया और लैंसर्स रेजिमेंट चली गई पाकिस्तान में। ये चीज आप समझे। उसके बाद इनको, इन्होंने आर्मर्ड कॉर्प्स चुना और इसके बाद ये पूना हॉर्स रेजिमेंट में ये शामिल हो गए। लेकिन उस समय भारत में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स थी, हमारे पास कोई स्ट्रैटेजी तो थी नहीं। भारत के बहुत सारे लीडर्स तो ये भी नहीं कह रहे थे कि आर्मी रखने की जरूरत क्या है, आर्मी ना भी हो तो भी चलेगा, है ना, लेकिन बहुत जरूरत थी। अब हम ये देखते हैं कि इन्होंने एक कोर्स किया, ये देशों में गए, वहां की आर्मी को इन्होंने देखा और उसके बाद स्ट्रैटेजीज बनाई, मैनुअल्स लिखे। इनके मैनुअल्स अभी तक फॉलो किए जाते हैं। अभी तक जो आर्मी स्कूल्स में पढ़ाया जाता है, इन्होंने जो लिखा वो पढ़ाया जाता है। कैसे टैंक स्ट्रैटेजी बनानी है, कैसे बैटल फील्ड्स में डिसीजन लेने हैं, टैंक्स को कैसे मैनेज करना है, ये बाकायदा इन्होंने लिखा है, बड़ी मेहनत की है। अब ये 1958 में इन्होंने एक यूके में कोर्स किया था, गन्स कोर्स, गनर्स कोर्स, उसमें उन्होंने टॉप किया था और वहां पे इन्होंने यूके की स्ट्रैटेजी देखी, जर्मनी की स्ट्रैटेजी देखी, रशिया गए, रशिया के टैंक की बुराई करके आ गए कि क्या मुझे तो आपके टैंक्स में कोई खास बात लगती नहीं। मुंहफट बहुत थे, जो मन में आता था बोल देते थे, देखते नहीं थे। बहुत ही गजब का इनका कैरेक्टर था दोस्तों, बड़ी ही मतलब कमांडिंग नेचर था इनका। और कमांडिंग इन द, मैं नेगेटिव सेंस में नहीं बोल रहा हूं, ये बहुत ही पॉजिटिव सेंस में बोल दिया तो बोल दिया, और यही सही है, और यही सही होता, यही सही होता भी था, ठीक है।
1958 में फिर भारत वापस आते हैं, मतलब ट्रेनिंग अपनी पूरी करके, ठीक है। जब जिस कोर्स में इन्होंने टॉप किया फिर ये भारत आए। आर्मी भेजती है, बाहर भेजती है, ठीक है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप आर्मी की तरफ से बाहर भी जा सकते हैं, ऐसे बहुत सारे कोर्सेज होते हैं। तो जब ये गनर्स कोर्स को टॉप करके भारत में आए तब इन्होंने बाकायदा मैनुअल्स लिखे, कैसे स्ट्रैटेजी बनानी है, कैसे लड़ाई करनी है, सब इन्होंने लिखना शुरू किया, इंस्ट्रक्शंस दिए, ठीक है। और देखते ही देखते 1965 में भारत और पाकिस्तान का युद्ध हो गया। अब उस समय दोस्तों ये आर्मी में थे, ठीक है, ये ब्रिगेड में थे, और इनको टैंक की जो बैटल हुई थी भैया 1965 में अब्दुल हमीद को, आपको पता ही है बैटल ऑफ असल उत्तर जो मैंने कवर की है, अब्दुल हमीद को परमवीर चक्र मिला। पीछे कोऑर्डिनेट कौन कर रहे थे? hanut singh. hanut singh पीछे कोऑर्डिनेट कर रहे थे। और फिर आपको असल उत्तर में पता ही है क्या हुआ। इधर पाकिस्तान के पास, पाकिस्तान को अमेरिका का सपोर्ट था, पाकिस्तान के पास जो वेपनरी थी वो बहुत ही हाई लेवल की थी, लेकिन हमारी लीडरशिप कमाल थी। उस समय हमारे पास 303 की राइफल हुआ करती थी, टैंक्स भी सेंचुरियन टैंक्स थे, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो भैया पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब दिया, एक के बाद एक 7 टैंक को अकेले ही अब्दुल हमीद ने निपटा दिया, भागे पाकिस्तानी छोड़ के। अब अब्दुल हमीद की बायोग्राफी मैंने पूरी कवर की है, आप देखिएगा। लेकिन दोस्तों इनका सबसे बड़ा कारनामा बैटल ऑफ बसंतर। अब इसकी एक कहानी है, क्या कहानी है देखिए, आपको पता ही है कि 3 दिसंबर 1971, अब ये मैं बहुत बार कम से कम इस पे 10-15 लेक्चर ले चुका हूं, आप देख लीजिएगा। 3 दिसंबर को भारत और पाकिस्तान का युद्ध शुरू हो गया बांग्लादेश के लिए, ठीक है। तो ऐसा है कि hanut singh जो हैं वो 47th रेजिमेंट का हिस्सा थे, ठीक है, पूना हॉर्स रेजिमेंट का हिस्सा थे वो। और 1970 में इनको लेफ्टिनेंट कर्नल भी बना दिया गया था, इनको प्रमोट कर दिया गया था, ठीक है। अब एज ए लेफ्टिनेंट कर्नल इनके पास जिम्मेदारी थी कि जो टैंक बैटल्स होंगी उनको ये कैसे मैनेज करेंगे, ठीक है। तो अब arun khetarpal थे, ठीक है, और arun khetarpal सिर्फ 21 साल के थे, जस्ट ग्रेजुएट होके आए थे वो आईएमए से, ठीक है, जस्ट निकले थे, लेफ्टिनेंट थे वो, ठीक है। तो क्या हुआ कि 15 दिसंबर की बात है, hanut singh ने बाकायदा स्ट्रैटेजी बनाई, पूरी स्ट्रैटेजी बनाई, ठीक है। अब स्ट्रैटेजी जो थी वो hanut singh की थी। इधर arun khetarpal को पता चला कि हमारी आर्मी लड़ने जा रही है। arun khetarpal गए hanut singh के पास, क्योंकि arun khetarpal को लड़ने के ऑर्डर्स नहीं थे। जो लोग जा रहे थे, जो सोल्जर जा रहे थे, उसमें arun khetarpal नहीं थे। तो लेफ्टिनेंट hanut singh जो थे उनको उस समय बड़े सख्त माना जाता था, उनको बहुत सख्त रवैया था, ठीक है, कंपैशनेट बहुत ज्यादा थे, अपने जूनियर्स के बारे में और अपने लोगों के बारे में बहुत ज्यादा सोचते थे, लेकिन जहां देश की बारी, देश के देश का सवाल आता था वहां समझौता नहीं करते थे। तो arun khetarpal गए, arun khetarpal ने लेफ्टिनेंट कर्नल hanut singh से मिलने का वक्त मांगा। hanut singh उनसे मिले। arun khetarpal ने कुछ बोला नहीं, बस वो रोने लगे। और उस समय hanut singh ने बोला कि बेटा तुम थोड़ा बैठ जाओ, ठीक है, जब तुमको लगे कि तुम बोल सकते हो तब, कोई दिक्कत नहीं, अपना टाइम लो। arun khetarpal ने अपनी भावनाओं को संभाला और बोला कि सर मुझे भी लड़ाई करनी है, मैं आपके सामने हाथ जोड़ता हूं, आप मुझे बस जाने दीजिए। इस समय मतलब इससे बेहतरीन मौका कभी नहीं आएगा मुझे अपने आप को साबित करने का। लेकिन अभी इनका पूरा कोर्स नहीं हुआ था, अभी ये टैंक का कोर्स कर रहे थे, ठीक है, कि टैंक्स को कैसे मैनेज करना है, कैसे चलाना है, बाकायदा कोर्स होता है। पूना हॉर्स रेजिमेंट में ही थे, लेकिन बाकायदा कोर्स होता है। अगर हम arun khetarpal की बात करें तो इनका कोर्स पूरा नहीं हुआ था। तो पहले तो hanut singh ने मना कर दिया कि नहीं नहीं, ऐसे बिना कोर्स के तो हम कैसे भेज दे तुमको, ठीक है, एक इंसान पे खतरा मतलब पूरी रेजिमेंट पे खतरा, ठीक है, तो हम रिस्क नहीं ले सकते। लेकिन arun khetarpal अड़ गए। उन्होंने बोला मैं आपको गर्व गर्वान्वित महसूस महसूस कराऊंगा, ये मेरी जिम्मेदारी है, आप मुझे बस एक मौका दीजिए, मैं वादा करता हूं कि आपको कभी निराश नहीं करूंगा। अब लेफ्टिनेंट hanut singh जज्बा देख के पिघल गए। उन्होंने बोला ठीक है, हम तुम्हारे लिए अहमदनगर में, अहमदनगर में कोर्स होता है, बाकायदा एक छोटा सा कोर्स अरेंज करवाते हैं, लेकिन तुमको वादा करना है कि उस कोर्स में तुम टॉप करोगे और उस कोर्स को मैं जज करूंगा और उसके बाद तुमको सहमति दूंगा कि तुम बैटल में जा सकते हो कि नहीं। मान गए arun khetarpal और उस कोर्स में अव्वल आए। hanut singh कन्विंस कि arun khetarpal को भेजना होगा। अब शुरू होती है दोस्तों battle of Basantar. Basantar river जो है वो एक तरीके से पाकिस्तान और भारत की बॉर्डर से बिल्कुल लगती हुई गुजरती है, ठीक है ना। और आपको बता दूं कि अमृतसर से सिर्फ 60 किलोमीटर की दूरी पे है, ठीक है, और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहां से रेलवे लाइंस, यहां से सड़क जाती है, अगर इसको काट दिया, पाकिस्तान यही चाहते थे कि इसको काट दे, और हमारा यह था कि इस रिवर पे कंट्रोल करें और ब्रिज हेड बनाएं, ठीक है। लेकिन दोस्तों पाकिस्तानियों ने यहां पे लैंड माइंस बिछा रखे थे और यहीं पे ही hanut singh का एक्सपीरियंस काम आया। उन्होंने बाकायदा बताया कि कहां कहां लैंड माइंस हो सकते हैं। आर्मी अपने साथ इंजीनियर्स को ले गई और देखा कहां कहां लैंड माइंस। अब लैंड माइंस आपको पता ही है ना, एंटी टैंक माइंस है, क्या करते हैं कि टैंक जमीन के नीचे इनको रखा जाता है, टैंक ऊपर जाएंगे फट जाएंगे, ये एक्सप्लोड हो जाएंगे, टैंक बर्बाद। और ये पूरी जो फील्ड थी बसंतर रिवर के किनारे, ये बाकायदा जगह जगह पे लैंड माइंस, और कहां पे नहीं पता, तो इंजीनियर्स को लेके गए थे। और hanut singh का इतना बेहतरीन स्पेकुलेशन था, उन्होंने जहां जहां बताया वही वही लैंड माइंस निकले, यहां पे देखो वहां पे देखो। और उसके बाद आर्मी जो है ब्रिजहेड बनाने में कामयाब हो गई, लेकिन उधर पाकिस्तान ने फायर ओपन कर दिया। आप समझ रहे हैं, पाकिस्तान की आर्मी ने उधर से फायर ओपन कर दिया। पाकिस्तान की आर्मी जो है, और पाकिस्तान के पास उस समय बहुत ही पैटर्न टैंक्स थे और ये बहुत ही एडवांस टैंक्स, समझ रहे हैं, पाकिस्तान के पास बहुत ही ज्यादा एडवांस टैंक्स थे जो कि अमेरिका ने उनको दिए थे। और पाकिस्तान ने, और ये बैटल ऑफ बसंतर जो है ना, ये टैंक बैटल है, ठीक है। और ऐसा बोला जाता है, कुछ इतिहासकारों का यह मानना है कि ये सदी की, सेंचुरी की सबसे बड़ी टैंक बैटल है जो लड़ी गई थी। इससे बड़ी टैंक बैटल आज तक नहीं लड़ी गई।
अड़तालीस टैंक्स तबाह हुए थे इसमें और पाकिस्तान के टैंकों को धूल चटा दी थी यहां पे अकेले arun khetarpal. अब कहानी यह है दोस्तों कि यहां पे उधर पाकिस्तान हमला कर रहा है, ठीक है, और जो कैप्टन मल्होत्रा है उनकी गोली हो गई खराब। अब कैप्टन मल्होत्रा ने hanut singh से बोला कि सर हमको पी, पीछे जाने का मौका दीजिए, है ना, हमारी हम यहां पे शेलिंग में फंस गए हैं और अगर हम कुछ नहीं करेंगे तो हम बर्बाद हो जाएंगे, हमारे टैंक्स को पाकिस्तान बर्बाद कर देंगे, तो हमको पीछे हटने का मौका दीजिए। hanut singh ने बोला एक इंच भी कोई नहीं हटेगा, जहां हो वहीं खड़े रहो, एक इंच पीछे आने का नहीं। क्यों बोला ऐसा? देखिए कितना दिमाग लगाया जबरदस्त। पीछे आने का मतलब आप रिट्रीट कर रहे हैं। दूसरी चीज, जवानों को यह संदेश जाएगा, जो टैंक्स हैं, ठीक है, उनको यह संदेश जाएगा, जो टैंक्स जो कोऑर्डिनेट कर रहे हैं कि हम पीछे हट रहे हैं, उनके लिए मोराल डाउन। hanut singh का यह फैसला था, मरेंगे, पीछे नहीं हटना है, चाहे जो हो जाए। उसके बाद हर टैंक में जो भी कोऑर्डिनेटर था, ठीक है, जो जवान था, सबसे hanut singh ने यह बोला कोई भी पीछे नहीं हटेगा, यह मेरा आदेश है। arun khetarpal ने इसको दिल से लगा लिया, उन्होंने जो बोला है बस ठीक। अब हम देखते हैं दोस्तों, पाकिस्तान का हमला और ज्यादा तेज हो गया। पाकिस्तान भारत के टैंक्स को तबाह करना शुरू कर दिया। arun khetarpal का मूड खराब हुआ, वो अपने टैंक को आगे ले गए, ब्लो किया, मतलब अटैक किया। पहले ही अटैक में पाकिस्तान का एक टैंक बर्बाद, तुरंत बैक टू बैक अटैक्स, तीन चार टैंक उन्होंने बर्बाद कर दिए। अब इसको देख के हमारी सेना का थोड़ा मनोबल बढ़ा और हमारी सेना ने भी हमला शुरू किया। फिर arun khetarpal ने अकेले ही पाकिस्तान के टैंक्स को बर्बाद कर दिए थे और यहां पे arun khetarpal के भी टैंक में आग लग गई। अब arun khetarpal को जब टैंक में आग लगी तो इनके साथ जो कोऑर्डिनेटर था, जो हेल्पर था, जो सोल्जर था, उन्होंने बोला, इनका जूनियर, सर पीछे हो जाओ, साहब पीछे हो जाओ, पहले टैंक को आग बुझा देते हैं टैंक में, ठीक है, आग बुझा देते हैं, फिर आप लड़ाई करिएगा। पता है क्या बोला उन्होंने? बोला कि हनूत सर का यह ऑर्डर है, एक इंच पीछे नहीं हटना है, नहीं हटेंगे, लड़ेंगे, जो होगा देखा जाएगा। सारे टैंक को अकेले बर्बाद कर डाला। पाकिस्तान के अड़तालीस के अड़तालीस टैंक तबाह कर दिए। एक इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट था जब इनका जो कमांडिंग ऑफिसर था नासिर, वो सामने था, उसका टैंक सामने था और इधर arun khetarpal का टैंक सामने था, ठीक है। arun khetarpal ने ऐसा वार किया कि नासिर अपना टैंक छोड़ के टैंक के नीचे घुस गए ताकि कोई पहचान ना ले उनको। ये बैटल खत्म हो गई, बैटल ऑफ बसंतर खत्म हो गई सोलह दिसंबर को, और अल्टीमेटली इसमें जीत किसकी हुई? भारत की हुई। arun khetarpal को इसके लिए, arun khetarpal बहुत ज्यादा घायल हो गए थे, उनको जब निकाला बहुत ज्यादा मॉर्टली वुंडेड, ये एज अ एक्सरसाइज शुरू किया गया था, ठीक है। भारत ने पांच छह लाख आर्मी पर्सनल्स को बुला लिया था और आर्मी तैनात कर दी थी, नेवल फोर्सेस को तैयार कर दिया था बाकायदा, और खाली 80 मील दूर थी पाकिस्तान से, और इधर बाकायदा एक्सरसाइज हो रही थी राजस्थान में। पाकिस्तान और भारत लगभग युद्ध के कगार पे आ गए थे 1986 में। कमाल की कहानी है। लेकिन इधर पाकिस्तान ने भी बोल दिया कि अगर आपने हम पे युद्ध किया है, चेतावनी दे दी थी, तो हम न्यूक्लियर अटैक कर देंगे, ठीक है। तो ऑपरेशन ब्रास टैक्स की यह बहुत बेहतरीन कहानी, अगर आप चाहेंगे मैं इस पे वीडियो लेके आऊं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, समझ रहे हैं। तो 1986 ये जो ऑपरेशन ब्रास टैक्स था, इसमें टैंक को ऑर्गेनाइज करने का और पूरी ब्रिगेड को कमांड करने का यह भी जिम्मा किसको दिया गया? hanut singh को। hanut singh ने ये सारी चीजें की। अब 1986 में लेफ्टिनेंट जनरल प्रमोट हो गई है, सेकंड हाईएस्ट पोस्ट होती है ये, जनरल के बाद सेकंड हाईएस्ट पोस्ट होती है, प्रमोट हो गई है। इनका जनरल बनना तय था, लेकिन ऐसी कहानी है कि बोला जाता है कि राजीव गांधी ने इनको फोन किया। अब hanut singh को फर्क नहीं पड़ता था, मैं ये बनूं चाहे वो बनूं, बस मुझे सेवा करनी है, ठीक है। फोन किया इनको और उसके बाद राजीव गांधी से जब बात हुई तो hanut singh ने यह बोला कि अभी मैं पूजा करने जा रहा हूं, ये कहानी अब पता नहीं सच है कि नहीं, मैं पूजा करने चाह रहा हूं, आपसे बाद में बात करूंगा। अब ये शायद राजीव गांधी को बहुत चुभ गई और बाकी कुछ सीनियर्स भी इनके खिलाफ थे hanut singh, क्योंकि बहुत ज्यादा रिलीजियस थे, अपने आइडियल से समझौता नहीं करते थे, बिल्कुल स्ट्रेट इंसान थे, ठीक है। इतना कुछ इन्होंने भारत में, भारत के लिए किया, इतनी स्ट्रैटेजीज बनाई है ना, लेकिन वही चीज है कि जनरल नहीं बन सके, थल सेना के अध्यक्ष नहीं बन सके। बट कोई बात नहीं, इनको फर्क भी नहीं पड़ता था, ये सारे टैक्स और इन सबसे इनको कोई फर्क नहीं पड़ता था। जिस इंसान ने शादी ना की हो, जिस इंसान ने पूरा जीवन आ, लोगों के लिए लगा दिया, उसको क्या फर्क पड़ता है। 1991 में ये रिटायर हुए और उसके बाद ये dehradun चले गए और वहां पे भी ये आश्रम में रहने लगे, लोगों की सेवा करने लगे, लोगों को पढ़ाने लगे। यहां तक कि दोस्तों इनका प्रॉपर्टी डिस्प्यूट था, उसमें भी इनको कोई फर्क नहीं पड़ता था, ले जाओ प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी डिस्प्यूट में भी नहीं आए। इन्होंने अपने परिवार वालों तक से बोल दिया था कि अगर आप मुझसे मिलने आ रहे हो तो चाचा है, मामा है, ये कह के मत आओ, आओ संत हूं मैं, उसी नजरिए से देखो, सारे रिश्तों से ऊपर उठ चुका हूं, ऐसा था। इसीलिए इनको सेंट सोल्जर्स बोला जाता है, आप समझ रहे हैं। तो ये चीज थी। अब उसके बाद दोस्तों हम ये देखते हैं कि इनको 1971 फकरे हिंद, ये पाकिस्तान ने इनको अवार्ड दिया था, ठीक है, फकरे हिंद का भी इनको टाइटल मिला है ना, और भारत ने भी इनको maha Vir chakra दिया। इनकी मृत्यु दोस्तों 2015 में हुई, ठीक है, अप्रैल 2015 में ये स्वर्ग सिधार गए। लेकिन इनकी जो कहानी है वो कमाल है, है ना, इन पे बायोग्राफीज लिखी गई हैं और कमाल की कहानी है। ये इनके गुरु हैं शिव बाल योगी, ठीक है, ये इनके गुरु हैं, ठीक है, इनके साथ ये रहते थे। जो बाद का समय था दोस्तों 10-15 साल का, वो यही आश्रम में ही बीता। तो आई होप इस स्टोरी ने आपको इंस्पायर किया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.